दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel electricalhub में। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे जो एलईडी टीवी की backlight होती है, अगर कभी वो आपकी ख़राब हो जाती है तो आप उसको बहुत ही इजी तरीके से किस तरीके से repair कर सकते हैं, जिससे क्या होगा आपका ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और बहुत ज़्यादा आपको एलईडी स्ट्रिप आपको आपको नहीं मिल रही है सेम, उससे भी आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। बस यह है कि इसमें हमारी सारी एलईडी ख़राब ना हो गई, जैसे कोई एक पत्ता, जैसे तीन पत्ते होते हैं, दो पत्ते होते हैं, चार पत्ते होते हैं, हमारे स्ट्रिपें होती हैं, उसमें से क्या होता है कभी भी एक आध बल्ब या एक या दो किसी एक स्ट्रिप में, तो क्या होता है कि वहाँ पर हमारे ख़राब हो जाते हैं, फ्यूज हो जाते हैं, बर्न हो जाते हैं। तो उस केस में क्या करते हैं हम, अगर पूरी एलईडी स्ट्रिप मिल रही है तो ठीक है, बदल देना चाहिए, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन हमारा जो एलईडी है, पूरा स्ट्रिप है, वो हमारी मार्केट में नहीं मिल रही है। मिल भी रही है तो जो हमारे एलईडी हैं उनके बीच में जो गैप होता है, क्योंकि गैपिंग का बहुत ध्यान रखना है, गैप कम या ज़्यादा है या उसमें एलईडी कम ज़्यादा है, स्ट्रिप की लेंथ उतनी है लेकिन एलईडी क्या है उसमें कम या ज़्यादा है। तो बहुत सी प्रॉब्लम का सामना हमने करना पड़ता है जब हम इस लाइन में नए नए होते हैं तो हमें कई चीज़ों का नॉलेज नहीं होता है। तो मेरे वीडियो में बने रहें, मैं इसमें एलईडी जो भी स्ट्रिप लाइट चेंज करते हैं उसके बारे में मैं आपको बहुत कुछ बताने वाला हूँ जो आपको नहीं पता होगा, आपके बहुत ही काम आएगा। अगर मेरे चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों में शेयर कर दें, ताकि दोस्तों मेरी ऐसी वीडियो आते रहें और आपका नॉलेज बढ़ता रहे। तो अब हम वीडियो की तरफ चलते हैं। तो क्या होता है कि जब हम इसको स्ट्रिप को लेने जाते हैं तो हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। पहली है स्ट्रिप की लंबाई, लेंथ। हमें लेंथ शायद सेम नहीं मिल सकती है। और जो दूसरी प्रॉब्लम आएगी, लेंथ तो सेम होगी, हमारे स्ट्रिप में जैसे नौ एलईडी हैं, सात एलईडी हैं, तो अब लेंथ हमारी सेम मिल गई है लेकिन एलईडी कम ज़्यादा हो जाएंगी। वहाँ सात, अगर हमारी सात है तो वहाँ आठ मिलेगी या नौ मिलेगी या छः मिलेगी, हमारी नौ है तो यहाँ सात मिलेगी, आठ मिलेगी, लेंथ सेम मिलेगी। तो इसमें होगा क्या, अब तुम्हारा एलईडी कम ज़्यादा होंगी तो बीच में जो गैप होते हैं वो भी बहुत ही कम ज़्यादा होंगे हमारे एलईडी के। जब एलईडी के लेंथ कम ज़्यादा होगी तो हम उसमें जब फिट करेंगे तो हमारे क्या होंगे, वोल्टेज ज़्यादा होने पर कम हो जाएंगे, कम होने पर क्या होगी, एलईडी ज़्यादा हो जाएंगे, तो हमारे फूकने के चांस ज़्यादा हैं और ज़्यादा होने पर ब्राइटनेस पर कुछ फ़र्क पड़ेगा, तो उसके साथ क्या करेगी वो मैच नहीं खाएगी। तो इसका मैं बहुत ही सिंपल सी बताऊंगा आपको किस तरीके से हम इसको अरेंज करें कि हमारी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो हम क्या करेंगे इसके लिए सिंपली हम ये करेंगे, हमने सब जगह ढूंढा लेकिन मिला नहीं। अगर मिलता है तो दोस्तों देखो आप ऐसा ना करें, आप क्या करें, पूरी स्ट्रिप ही चेंज कर सकते हैं। नहीं तो मैंने एक एलईडी रिपेयरिंग की एक और वीडियो बनाई है, बहुत ही अच्छी बनाई है। मुझे क्या हुआ, वो पत्ता सेम भी नहीं मिला और सेम मिला भी तो उसके जो एलईडी थे बहुत ही आगे पीछे थे, तो उसके पीछे मैंने उसको नहीं रखा, क्योंकि क्या था, अगर मैं इसको इस फ्रेम में चिपकाता हूँ तो जो इसके ऊपर वाइट पेपर आता है उसके क्या होता है, जो छेद होते हैं जिसमें से एलईडी केवल एलईडी साइज ही बाहर निकलता है, तो वो मेरा नहीं लग रहा था। तो उस वीडियो में मैंने क्या किया है, कैसे किया है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा, आप वहां से जा कर के उसको देख सकते हैं। बाकी मैं इसमें नए तरीके से बता रहा हूँ कि हम किस तरीके से इसको कर सकते हैं। तो सिंपली आपने करना क्या होगा, आपके पास जो भी अगर नई एलईडी, नई ऐसे कोई पुराना एलईडी स्ट्रिप हो, उसमें से कुछ सही है हमारे एलईडी, तो उसको हम कट करेंगे, केवल उसी पीस को कट करेंगे। और जो एलईडी हमारा ख़राब है पूरे बोर्ड में, जो एलईडी ख़राब है उस पर क्या करेंगे हम, वहाँ पे वो हम उसको उख-, उखाड़ करके उसका प्लस माइनस को लेकर के उस एलईडी के प्लस माइनस जो हमने कट करके ले रखी है उसको वहाँ पे क्या कर देंगे, चिपका देंगे। तो हमारा ये काम हो जाएगा। तो जैसे मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से करना है, ये आप देख सकते हैं। इसमें देख लें कि एलईडी का एक पीस कट कर रखा है, खाली एक पीस कट करके हमने कर दिया, एलईडी के ठीक ऊपर रख दिया है इसे। और यहाँ से इसको प्लस माइनस जो भी सप्लाई देनी है हमने उसको ध्यान में रखते हुए हमने प्लस माइनस दे दिया है और ये हमारी वर्क कंडीशन में एकदम परफेक्टली आ चुकी है। अब हम इसमें अगर सफ़ेद पेपर, जो इसका वाइट पेपर होता है, उसको भी रखेंगे तो एलईडी के ऊपर ही एलईडी स्ट्रिप आ जाएगी। तो आप इस तरीका भी कर सकते हैं। अगर आपके पास पुरानी एलईडी स्ट्रिप में कोई ऐसा नहीं है तो आप सिंपली एक मार्केट से एलईडी स्ट्रिप ले आएँ कोई सी भी, क्योंकि आपको अगर मैचिंग की नहीं मिल रही है तो आप क्या करोगे, फिर कोई सी भी लाओगे। तो एक बार ऐसा भी करके ज़रूर देख लें। आप छोटी एलईडी स्ट्रिप ले लेना जिसमें कम हो, और इस तरीके से आप कनेक्ट कर दें और बाकी एलईडी स्ट्रिप को भी रखे रहें, वो आगे किसी और में काम आ जाएगी आपके। या आप ऐसा करें, जो पुरानी एलईडी होती हैं कबाड़ियों के पास, आप वहाँ से उनको परचेस कर लें, 500-700 रुपये में वो दे देते हैं। तो उसमें आपकी एलईडी बोर्ड वोर्ड के काफ़ी कंपोनेंट काम आ जाते हैं, तो बहुत हेल्प मिलती है, हमें मार्केट नहीं भागना पड़ता है, उन्हीं में से बहुत सी चीज़ हमारी काम पे ले लेते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से क्या कर सकते हैं, आप अपने एलईडी को repair कर सकते हैं, जो कि बहुत ही आसान और बहुत ही सिंपल तरीका है। वरना आप कोशिश करें कि आपको न्यू सेम मिले तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि वो एक पूरा कंप्लीट हमारा स्ट्रिप चेंज करना और इसको करना काफ़ी फ़र्क हो जाता है, क्योंकि इसमें क्या होगा, अब दिक्कत क्या आ सकती है, आपने ये तो एलईडी का जो पीस लगा रखा है, नई एलईडी का काट के पीस लगा दिया है, लेकिन जो बाकी एलईडी हैं हमारी क्या है, पुरानी है, तो क्या पता लगाया और आपने एक महीने बाद ख़राब हो जाती है। दूसरी जो आपने लगाया वो नहीं, दूसरी ख़राब जाती है, उससे पहले हो जाती है या छः महीने साल भर में ख़राब हो जाती है, तो आपके पास रिटर्न दोबारा आ सकती है। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि आप सिचुएशन के हिसाब से ऐसा ट्राई कर सकते हैं, ये नहीं है कि मत ज़बरदस्ती आप ये ट्राई करें। आप देखें अगर व्यवस्था ही नहीं हो रही है तो तब तो ये कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आप ज़बरदस्ती करे पड़े हैं तो फिर तो कोई दिक-, वो कुछ हल ही नहीं है इसका, ये ऐसा जो कि एकदम परफेक्ट है। तो दोस्तों इस तरीके से आप एलईडी रिपेयर कर सकते हैं। बाकी जो एलईडी स्ट्रिप आपकी सेम नहीं मिल रही है लेकिन आप न्यू लगाना चाहते हैं तो उसकी भी वीडियो मैंने बना रखी है, आपको कैसे उसको लगाना है लिंक डिस्क्रिप्शन में आप वहाँ से जा कर के देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा और इजी तरीका है। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आए हैं तो मेरे वीडियो पे, जिससे हुआ क्या मेरे भी सब्सक्राइबर बहुत ही जल्दी हज़ार प्लस होने वाले हैं। तो दोस्तों बस आपका सपोर्ट चाहिए, आप लोग सब्सक्राइब कर दें, बाकी मैं ऐसी वीडियो आपके लिए लाते रहूँगा। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।